नमस्कार मित्रो, कनाद अकेडमी चैनल में आपका पुना हार्दिक स्वागत है व्याकरण के संजा प्रकरण पर हमारे विचार चल रहा है और पिछली कक्षा में हमने जून 2012 के तक के जो भी संजा के सूत्र थे उन पर विस्तार से विचार किया था आगे का पाट आप देखिएगा तो आगे कहा आपका कि जो ग्रामणी है तो ग्रामणी सू फिसका अनुबंध हटा की सालिखा इत्यत्र अप्रिक्त संजा कस्य भवती तो पहले के आपने देखे थे वहाँ पे डिरेक्ट सूत्र पूछते थे अप्रिक्त संजा के कि अप्रिक्त संजा का विधायक सूत्र क्या है यहाँ पर थोड़ा सा एप्लिकेशन कि किस प्रकार से उसको अप अप्लाई करते हो तो अर्थ यदि आपको पता है तो आप अच्छे से अप्लाई कर सकते हूं आपके कहा था कि एक आल प्रत्य की प्रत्य की होती है लेकिन प्रत्य कैसा होना चाहिए वो एक अल रूप होना चाहिए एक अल रूप अब यहाँ पे यहनोंने क्या क्या सू इत्यस्य, सा इत्यस्य, ग्रामनी तो यह तो पाठ हटाई दीजे, ग्रामनी है या ग्रामनी प्लस सू है आपका यह तो एक अल है ही नहीं, वो प्रत्य भी नहीं है, प्रत्य के साथ में पूरा आपका प्राती पदिक भी है संधियर जो बच्छों को हो सकता है सू की करे या सा की करे तो एक अल वाले शक्ट पे धियान दीजिए कि एक जो अल है तो वो क्या होगा सOWN तो बी की आपकी होगी, सू की नहीं होगी तो आपको इस क्या रखना है कि अनुबंद लोप करने के बा ஓ तो अनुबंद लोप करके जो अंत में एक अल बचेगा, उस एक अल प्रत्य की ही आपकी अपरित संजा होगी, तो आगे के लिए ध्यान लखेगा, बी ओप्शन आपका हो जाएगा. अस्य शब्द अस्य नदी संजा नास्ती, तो नदी संजा किसकी नहीं है, वो आपको बताना है, यह थोड़ा कठीन है, कठीन किसलिए है, यह मैंने आपको पहले बताया था कि इकार जिसके अंत में हैं, या उकार जिसके अंत में हो, उनकी हो जाएगा, अब यहाँ पर सारे जो शब्द हैं आपके वे इकार अन्तवाले हैं, अब अन्तवाले उसे तो पता लगीगा नहीं, तो अब ये अभ्यास का पार्ट है या आपकी स्मृति का पार्ट है, थोड़ा से व्याकरण का परिचे, कि नदी की तो होती है नदी संजा, साध्धी भी होती है आपकी, कि साधु शब्द से गीपादी होके साध्धी बन गए आपका, स्त्री शब्द भी स्तृत्व वाला है, नदी संजा भी होती है, ग्रामनी एक अलग प्रकार का शब्द है, यहाँ पर यह जो ई दिख रहा है, यह किसी स्तृत्व का नहीं है यह क्या आपका ग्रामम नयती यह ती ग्रामनी है यह निय प्रापनी जो धातु थी उस निय का नी दिख रहा है तो यह आपका नदी संजक नहीं है नदी संजक कुन सा होगा जो स्त्रित्व वाला हो और साथ में इकारांत और उकारांत वाला हो यह आपका शर्त यहा आपकी नदी संज्या हो जाती हैं अगला प्रशन देखिएगा फिर रिपीट होगा प्रशन आपका वर्णा नाम अतिशाइता सन्निधी कि मुच्चते वर्णों की अतिशय समीपता को कहते हैं संहिता परह संनिकर्श संहिता पहले हम पढ़ चुके हैं वृद्धी संज्या व इंगी पररूपम ये पररूप संधी करता है बाकि संधी वाले सूत्र दिये थे ना कि संज्या वाले क्तकतवतू इसकी क्या संजा होती है ये भी रिपीट आपका क्तकतवतू निष्ठा नदी होती युस्त राख्यो नदी की घी होती शेशो ग्या सकी की उपधा होती है अलो अंत्यात पूर उपधा अंतीम अल से जो पूर अल है उसकी उपधा संजा होती है एकाल प्रत्यह कह भवती ये फिर रिपीट आपका अप्रिक्त एकाल प्रत्यह बी ओप्शन हो जाएगा संयोग संजा भी हमने पढ़ी थी हलो नंतराह संयोग अपधा अभी आई थी अलुंत्यात पूरुपधा वृद्धी थी आपकी वृद्धी रादाईच फिर आपको मै जो ओर उधार्ण दिये गए हैं आपके ये उसके संजा वाले नहीं है ये सिंपल पार्ट आपके जैसे दन्डेण घटाह ये हेतव का है आपका विभकती का विधायक सूत्र आपका तो हेतव में तृतिया होती है तो ये अपके दन्डेक के कारण वो घट बना है तो आपका अधी हरी कैई अर्थ क्या पिक घटा उपसर जनम पूर्वं का कि वहां प्रतमा निरिधिश्टम समास उपसर जनम कि समास मतलब समास विधायक सूत्र में समासे शब्द हम आपे, समासे विधायक सूत्र में परतमा विवक्ति से निर्दिष्ट जो पद है उसकी क्या हो जाती है उपसरजन संजा हो जाती है तो अब देखिए अव्यम विवक्ति समीप में अव्यम जो शब्द था आपका वो परतमा निर्दिष्ट था तो इस पर्थमा निर्दिष्टम समाच उपसर्जनम से अधी जो था ये उपसर्जन संजक था उसका पूर्णी पात होके अधी हरी इस प्रकार से ये उधान आपका मैच होता है बाकी का आपको बताई दिया था अच्छा प्रशन था आपका कुछ चीज है इसमें तो वो आपको ध्यान रखने चाहिए आगे भी पूछी जा सकती है अगला प्रशन है आपका विश्णू इमव अत्र का संजा प्रवर्तत है कि यहाँ पर कौन सी संजा होगी तो यहाँ पर प्रग्रहिय संजा है हमने पढ़ा था इदू देद ए उ और ए तो ए का रांत या उ का रांत या ए का रांत जो दिवचन वाले शब्द है उनकी प्रग्रहिय संजा हो जाती है और विश्णू को देखो विश्णू पृत्रमा में बनेगा विश्णू यह दूतिया में हो गए आपका ऐसे विश्ण वाह यह भवचन में हो जाएगा तो विश्णू जो शब्द है आपका यह दूवचन में है आपका तो वही बाया और उ का रांत भी है इसकी प्रग्र संजा होगी और प्रग्रिस संजा का फल क्या है यहाँ पर कि इमव परे होने पर जो संधी प्राप्त थी आपकी यन संधी वो यन संधी आपकी नहीं होगी तो विश्णू इमव दोनों अलग लग ही रहेंगे आपको डिरेक्ट भी नहीं आद आता तो औरों को देख सकते हो गी संजा तो शेश उग्या सकि, हरस्व इकार वाले या हरस्व उगार वाले की होती है, संयों संजा तो व्यवधान रहीत जो हल है उनकी होती, यहाँ पे कुछ ऐसा part नहीं है, यहाँ पे शाओना की संदर में नहीं देखना, दोनों शब्दों के संदर में देखना है, नदी युस्त राख्यो नदी, वहापे ठीक आपका कि ओ है, दिर का ओ, लेकिन विश्णु शब्द, इस्त्री आख्या वाला तो नहीं है, ये तो पुलिंग शब्द है आपका, तो इसलिए वो भी नहीं हो सकती, त तभी आप अंसर ठीक कर पाएंगे, क्रित तद्धित समास आश्चा ये पहले भी आ चुका है, इससे क्या संजा होती, प्राति पदिक संजा, तो प्राति पदिक संजा की दो सुत्र हमने देखे थे, एक अर्थ वद धातुर प्रत्य है प्राति पदिक वो था, और ज़्या प्रशन आपके पहले भी आए होगे किस पूर्थ एक इसी से, क्रित तद्धित्र समास आश्चा, फिक वुद्र जो हैं, तद्धित्र हो जाती पनी संजा हो जाती है दिसंबर 2014 का है विभाशा संजा विधायकम सुत्रम की बिल्कुल अलग वाला पाट आगा ये रिपीट नहीं है तो नवेती विभाशा सुत्र है सिंपल सही सुत्र में ही लिखा है विभाशा गिश्यो हाँ ये confusion करने हैं कई विभाशा वाले सुत्र दें लेकिन है सब अलग अलग कारिय करने वाले ये सपनाम संजा करता है कोई कुछ करता है तो यहां पे सुत्र मूल आपका जो विभाशा संजा करता है नहीं नावेती विभाशा तो अर्थ भी देख लिजिए ना और वा दो शब्द यहां पर किया है और बाद में इती लिखा है तो ना मतलब ना शब्द नहीं लेना ना का जो अर्थ निशेद यह ध्यान रखना आगे पूर सकते हैं कभी प्रशन यहां पर शब्दों की नहीं होती ना का जो निशेधार्थ है वा का जो विकल पार्थ है उन अर्थों की होती है ये अर्थ ग्रहन किसी किया जाता है इती शब्द के ग्रहन से कि इती शब्द के कारण से ना और वा, इन शब्दों की नहों के ना का जो निशेधार्थ है, वा का जो विकलपार्थ है, उनकी विभाशा संजा होगी, तो 26 का हो जेगा आपका बी ओप्शन. अप्रित एकाल प्रत्य जवाइति सुत्रे अल इत्यनेन किम गरहियते, अल के द्वारक क्या गरहन किया जाता है, इस परी मैंने एक वीडियो बनाया हुआ आपका, आप देख लीजीगा उसमें, तो उसमें प्रत्यहारों के बारे में बताया, कौन-कौन से प्रत्यहार बनते हैं, किस प्रत्यहार से किन-किन वर्णों का गरहन किया जाता है, तो यह अल भी एक प्रत्यहार है, ऐसे बहुत सारे, 40-43 प्रत्यहार बनते हैं, सबका प्रयोगता नहीं होता है, आपके सलेबस में, कुछ का होता है, जैसे अच हो गया, हल हो गया, अल हो गया, यह प्रसिद प्रसिद हैं, तो अच के द्वारा कहते हैं स्वरों को, हल के द्वारा कहते हैं वेंजनों को, और अल में दोनों या आगे, आसे लेके ला तक मतलब जितने भी वर्ण हैं उन सब वर्णों को अल की अंत्रगत ग्रहीत किया जाता है, ठीक है? सामान्य रूप से, पूरा अर्थ नहीं लेना है, बस सामान्य ही लेना है कि घी संजा किसकी होती है, स्ट्रिलिंग शब्दस्या स्ट्रिलिंग वाले जो शब्द हैं, उनकी आपकी घी संजा होती है वैसे अगर देखे, तो ये प्रशन थोड़ा सा गलत रूप में है जो किया जाता है दो रूप में करते हैं हमापि शेश, एक तो कहते हैं कि हरस्व इवर्ण और उवर्ण अन्त वाले जो शब्द है लेकिन जो स्त्रिक की आख्या वाले नहीं है य्थाथ पूलिंग वाले हैं सामानीता हम कह सकते हैं उनकी घी संजा होती है जैसे अगनी शब्द है वायो शब्द है इत्यादी शब्द है गुरू शब्द है इस प्रकार के शब्द आपके आजाएंगे जिनकी आपकी घी संजा होगी तो इस पक्ष में क्या बनेगा आपका पुलिंग वाल आ जाएगा आपका पुलिंग वाले उधान है लेकि एक पक्ष और है आपका कि जो स्त्री के आख्या वाले है भी लेकिन उनकी नदी संजा नहीं हो पाई तो वो भी शेश है तो उनकी भी घी संजा होती है तो उसमा गान कृति है धेनू है वहाँ पर है तो इसलिए थोड़ा mixed part है mixed part होने कान से यह pulling के पक्ष में भी जा सकता है stilling के पक्ष में भी जा सकता है अब पूछने वाले ने किस दृष्टी से पूछा है वो कहना मुश्किल है सामने तया का भी प्राइए यह भी ले सकते हैं कि पहले जो आपका कहा था stilling की ही जड़ा चरचा चल रही थी उससे अलग जो है शेश वो pulling का हो गया त्यूमिया इस दृष्टि से pulling भी अर्थ कर सकते हैं आपका answer कर सकते हैं यह सामयने था कि पहले भी strilling करते आ रहे थे, strilling की नदी संजा, उन में से जो बच्चे भी strilling है, उनकी घी संजा हो जाएगी, तो उससे strilling भी कर सकते हैं, इसलिए संशयात्मक पार्ट है, जो जो संभावनाई हो सकती थी, वो दोनों में आपके सामने रखी, pulling option भी कर सकते है मुझे लगता है कि UGC ने इसका pulling वाला option स्विकार किया है तो शायद उन्होंने कुसी एक दृष्टी को रख के मन में वो स्विकार किया है वैसे तो एक प्रशन आपका उतना ठीक नहीं है क्योंकि confusion वाला प्रशन है अगला दिखिए जून 2015 का सरवनाम स्थान संजया करने वाला सूत्र कुन सा है आपका वो आपको बताना है तो दो ही सूत्र थे आपकी एक प्रशन पहले आ चुका था शी सरवनाम स्थानम से दूसरा सूड़न अपंसे कस्या थर्ड ओप्शन आपका हो जाएगा सरवनाम स्थान पूछा था कठीन प्रशन था जिनको नहीं पता था यूदि को इसमें सरवनाम स्थान है इसमें सरवनाम स्थान है यह संजया करते ही नहीं है एक पार्ट और ध्यान लखिएगा कभी अगर आपको संजय हो जो भी संजा, जो संजा विधायक होगा ना, उसमें हमेशा प्रत्मा विवक्ती मिलेगी, जिसे सरनामस्थान संजा होती है, यहाँ पर देखो सरनामस्थान में सप्की विवक्ती है, यहाँ भी सप्की विवक्ती है, यह कभी भी सरनामस्थान संजा विधान नहीं कर सकता, न इसी के नुर्ति सुड़नपुन से कस्य में आती है, वाभी पर्थमई वक्ति है, इस आधार पे भी आप कभी-कभी अन्दाजा लगा सकते हो, विवक्तियों का पता होना चाहिए, पर्थमा का क्या है, तृतिया का क्या, पंचमी का, सप्तमी का, इनका इससे काफी आपको help मि मिलेगी, किसी अर्थ को पहचान नहीं, सुप्ति गंतम पदम इति सूत्रम अति रिच्य, पद संज्या विधायकम सूत्रम किम, तो सुप्ति गंतम पदम के बाद में, तीन सूत्र हैं, आपके और हैं तिरिक्त, जो पद संज्या के विधान करते हैं, तिया पर अति रिच् तो कि में किया प्रत्य है आपका क्यंग क्यश कर उनका सामाने करके क्या लिया है तो इन तेनों का ग्रहन किया है तो इन सब प्रत्यों के परे रह ते ना मतलब नकारांत जो आपका शब्द है उसकी exist हो जाती यह जिसे राजीयती, राजायते, आदी-आदी जो शब्द बनते हैं तो आपे राजन जो शब्द था, नकारांध था, परे आपका कैच परत्य था तो यहाँ पर राजन की पदसंजा होगी, फिर नलोप पराथी पदिकांते से से ना कालोप होगे राजीयत, इत्यादे, उधारन आपके बन जाएंगे, यह तो नहा केवाला होगे अगला सूत राजजी से प्रशन आपके आते रहते हैं, वो है सितिचा सितिचा काया तो सित्परत्य परे होतो, तब भी पूर्व की पदसंजा आपकी हो जाती है तो सित्परत्य मतलब सकार इत जिसका हुआ है, जिसे भवदिया, उर्ना युह, तो उर्ना या यूस, यूस परत्य हुआ, यूस में साकी हलंत्यम से इत संजा हो गई, तो यह सित्परत्य हो गया सितियचए ऐसा आप कह सकते हैं अगला अधाकई स्वादिश्य सरणामस्थाने जो की अपना उधारण है तो स्वादिशू और सरणामस्थान कि स्वादियों मेरे मतलब है कि चोथे और पाचेवेद्ध्याय के जितने भी परत्य हैं उन सबको आप स्वादी प्रत्य कह सकते हैं और उन्हें भी सरनामस्थान भिन स्वादी पांच की होती है उन से भिन होने चाहिए तो ऐसी जो प्रत्य है उनके परे रहते पूर की पदसंजा हो जाती है ठीक है तो यही आपका उधान बनेगा फूर्थ वाला इसमें कई सारे उधान आपके जिसे राज भी ही राजन शब्द था परे भिस था भिस आपका स्वादी भी था सरनामस्थान भिन भी था उसके परे रहते राजन की पदसंजा होके नकार का लोप हो गया इत्याद इत्याद उधान आपके बनेगे important part है, सारे मैं आपको बताएं, इनको याद रखेगा fourth option आपका हो जाएगा उपपद संजा विधायकम सुत्रम कि उपपद संजा विधान करने वाला सुत्र क्या है वैसे तो उपपद संजा आपकी syllabus का part नहीं है, क्योंकि लेकि संजा प्रकण के अंतरगत आपका इस लेवस में नहीं है, तो फिरी भी जहां रख सकते हैं, तत्रोप पदम सब्तमिस्थम, ये उपपद संजा करता है, ये भी कठिन था क्यों उपपद मतिंग में भी उपपद था ये पर्थमा में भी था यहां बर भी उपपद हैं, ये भी पर्थमा हैं, तो किल विभक्ति के अधार पर पहचान करपाना कठिन था, कि कौन सा संजा विधायक कौन सा नहीं है उपपद मतिंग तो समास विधान करता है, अगर थोड़ी सी जानकारी हो तो, कहां आगे ये जो तत्रोप पदम सप्तमी स्थम कहता है कि, मतलग इस धातू के अधिकार में सप्तमी भी भक्ति में स्थित जो पद है उसकी उपद संजा होती है जैसे कर्मन्यन लो, उसके बाद में आपके कर्मन्यन आदि सूत्र है तो कर्मनी, ये आपका क्या है सब्तमी भक्ति वाला पदयत, इसकी उपपद संजा हो जाएगे, तो कुम्भम करोती कुम्भका रहा, इत्यादी त्यादी धान बन जाएगे, तो मोटा मोटा कर लिजिए, तत्रोप पदम, सब्तमी स्थम, इससे आपकी उपपद संजा हो जाती है, अगला अधस्तनेशु, निष्ठा, संजा, कस्य भवती, ये भी पहले आचुका आपका, क्ता और क्तावतु, तो यहाँ पर क्तावतु option है, तो थड़ापका हो जाएगा, अनियर तव्यादी इनकी निष्ठा संजा नहीं होती है, दिसंबर 15 का देखिएगा, शक, इत्यत्र, टी संजा, कस्य, थोड़ा समझेगा, अच्यादी ती, तो अच्यमे निल्धारण में आपकी शष्ठी, अच्यो में जो अंतिमच, और वो अंतिया, अंतिया मतलागा, अच्यो में जो अंतिमच हो आदिर है, जिसके, या भवरी समासा, अंत्या आदिर यस्या, सिंपल सिंपल कर लिजे, अचो में जो अन्ति मच वो आदी में है जिसके उस पूरे समूदाय की जिसके आदी में उसकी नहीं, ठीक है, तदगुन सम विज्जयन बहुबरी करेंगे उस पूरे समूदाय की क्या होती है, टी संजा हो जाती है जिसे शका देखिए, शक में शा आ गया, फिर आ आ आ गया, फिर का आ गया, फिर आपका आ आ गया तो अचो में अन्ति मच क्या है अ, वो किसके आदी में हैं, किसी के भी आदी में नहीं है क्योंकि आ के बाद में कुछ भी नहीं है तो आदी में यह मतले लेना मतले आ के बारे में करें आ आदी में है जिसके मालज़ अगर बाद में कोई ता होता तो हम कहते कि आ किसके आदी में है किसके पहले है ता के चोकि बाद में कुछ है ही नहीं तो हम कहेंगे आ किसी के आदी में नहीं है आ अंती में है तो अब यहाँ पर कुछ सूत्र लगते हैं इस विवहार को करने के लिए कि जब एक ही आ है इसको हम कैसे आदी कह दें तो आध्यन्त वदे कस्मिन की एक में भी आदी और अंत का विवहार हो जाता है या व्यपदेश बहाव ये कस्मि इसको भी कर सकते करना चाहें तो यह जो आ था इस आ की ही आपकी टी संजा होगी ठीक है तो सिंपल सिंपल याद रखने के लिए क्या करो अगर कोई टी संजा पूछे तो दो धाण में रखता हूं एक तो अगनी चित रख दिया मालेजी अगनी चित हो गया अंत्य में जो अच आयगा उसकी हो जाएगी अगर अंत्य में कोई अहल आता है जैसे अगनी चित में हैं तो उससे पहले क्या है ये है कर दिया, सिंपल अकार नहीं लिखानों ने, थी क्या कर दिया, ककार उत्तर वर्ती, शकार उत्तर वर्ती नहीं, ककार के बाद वाला जो आ है, अंतिम आ, उसकी होती है, थोड़ा सच्छा कोश्चन था आपका, थर्ड ओप्शन आपका बन जाएगा, पूरे का की भी नहीं केवल आ की होगी, और वो भी कौन सा आ, ककार के बाद वाला जो आएगा, उसकी होगी, आगे पूछा सखन इत्यत्र उपधा संजा कस्य भवती, ये पहले भी हम गटा चुके हैं, अंतिम अल से जो पूर्व अल है, सखन में देखो, पहले से आ गया, फिर आ गया, फिर खा आ गया, फिर आ गया, फिर न आ गया, अंतिमल है, न, उससे पूर्व अल क्या है, अ, इस अ की उपधा संजा हो जाएगी, सिंपल सा पार्ट है, तो देखो, क्या होएगा आपका, खकार उत्तर वर्ति नह अकार अस्या, ये हो गया, खकार उत्तर वर्ति अन का नहीं होगा, सकार का नहीं होगा, सकार से उत्तर वरत्ती जो अकार उसका भी नहीं होगा, थर्ड ओप्षन हो जाएगा, कि खकार के बाद वला जो अकार है, उस अकार की आपकी उपदा संजा हो जाएगी। अब ये थोड़ा कठिन दे दिया, अपरित संजा किसकी होती है, अपरित एकार प्रत्य है, एक अलवाला जो प्रत्य है, अब गये कि आप चार प्रत्य दिये हैं, उन्में से अनुबंध हटाओ, अनुबंध हटाने के बाद, जो केलिक सिंगल बच जाएगा आपका केवल एक रूप में, उसकी अपरित संजा होगी, भ्याम में आपका कुछ नहीं हटता, अनंग में गह ँट जाएगा अन बच जाएगा, गमुट में टा बच जाएगा, गहा अप केवल सिंगल तो आपका सू महीं है, सो का ओ हटके क्या वजता आपका किल सकार बचेगा तो पूछे की निरनबंद कहा अनुरनबंद कहा अनुबंद हटाने के बाद किसकी होगी आपकी इसकी हो जाएगी फोर्थ की दिखने में तो यह भी अब एक आल नहीं दिखरा है लेकिन सुत्र में कहा दिया ना कि अनुबंध हटाने के बाद बताओ आप किसकी होगी तो अनुबंध हटाने के बाद आपकी साकी हो जाएगी जनवरी 2017 का देखिएगा आपका अंत्याद अलह पूर्वनस्यक का संजा भवती फिर रिपीट हो या उपधा संजा निशेद वि विभाषा संजा होती है तो सेकिंड ओप्शन सुड़न अप्टुन सकस्य इति सुत्रे नका संजा करियते यह भी रिपीट आपका सरनामस्थान संजा बाकी भी आप अभ्यास करने के लिए ना जो जो संजाएं बच गे उनके सूत्र भी बोला किजिए निश्ठा में एक त संजा विधायकम सुत्रम की मस्ती इनमें से गति संजा का विधान करने वाला सुत्र क्या है तो ऊ補ीन संजा का एक लंबा प्रकन चलता है इसका अलग रख प्रकणकी है आपके तो यहां पे तो संजा वाला पायट पूचा था थोड़ा सा अलग था पहले नहीं आये था आपका उर्यादी च्विडा चश्च तो वैसे तो गती संजा वाले बहुत सूत्र हैं यदि आपको याद है तो बहुत अच्छी बात है नहीं याद हैं तो आप पहले उन सूत्र को छोड़के बाकी जो संजा विदायक सूत्र हैं उनको पक्का करें उसके बाद में आप उन गती संजा वाले जो अनेक सूत्र हैं उनको भी आप कर सकते हैं नमंबर 2017 के देखी धातुम प्रत्ययम प्रत्यांतम चवर्जय इत्वा को राती पदिक संजम अर्थ वदे धातुर अप्रत्य प्रत्यांत प्रत्यांतम चवर्जय यदे उनकी प्रत्यांतम दिसममर 18 का देखीगा मैचिंग करनी है हम पढ़ चुके हैं बहुत सारा अच्छो अंत्यादी टी एका तीन एका तीन देखी एक से हो रहा है एक से ही हो गया देखो सैकंड ओप्शन बन गया आपका बाकी ओरों को भी हम देख लेते हैं कृत तदित समासाश्चे से प्रातिपदिक संजा होगी अंत्याद अलसे पूर्व की उपदा संजा होगी और इ इंदरह ये प्रग्रिय संजा प्रग्रिय संजा के भी कई सूत्र है आपके इदुदे, दिवचनम, अदसो, माशे निपात, एका जनांग इत्यादी करके तो इसको आपको ध्यान रखना है थोड़ा सा फिर भी माली जी प्रग्रे सिंजा का नहीं भी पता होता तो और उधारणों को आप देखकर आप प्रशन का उत्तर दे सकते थे सेकंड उप्षन आपका बनेगा उपधा पे तो ये काफी प्रशन पूछ रहे हैं तो सेकंड उप्षन हो जाएगा अलोंत्यात पूर्वर्नस थे क्या सिंजा भवती इसका देखिए सुड़न अपूंसे कस्चे थी पाने नी सुत्रे नका सिंजा विधिये थे ये भी रिपी क्या आपका अक्टूबर 22 का सिंजा विधिये थे ये पद संजा के प्रक्रण में आपका आता है मैं आपको बताया था फिर रिपीट करते हैं देखो सुप्तिंगंतंपदम पहला सुत्र अगला नहक्य दूसरा सिंजा तीसरा स्वादिश्व सनामस्थान तो पहले स्वाद संजा हो जाती है तो फौर्थ ऑप्शन आपका बंग जाएगा संजा तो यची भम से होती है प्रग्रई संजा आपकी एदुदेद्व्योचनव प्रग्रियंस से होती है सरवादीनि सार्वनामानी से होती है और अलग लग पार है अब दिसंबर 2022 का देख़िएगा यहाँ से ही देखते हैं, डी कावन, डी कावन, देखो एक से ही हो गया, तो कितनाई यजी है, थरड़ उपशन, मैंची कमानों बहुत यजी पढ़ते हैं, बाकि और भी देख लेते हैं, भाबाप्रधानमाख्षातम निरुक्त में आता है, शत्त्त प्रधानानी नामानी ये भी नि तो तीन आपके निरुक्त के आ गए एक आपका व्याकरण का आ गया सिंपल था एक कभी पता हो तो आप अंसर कर सकते हैं तो यह आपके 2022 तक के जितने भी संज्या से संबंदित प्रशन थे उनको आपने देखा तो आपने देखा कि वह सारे प्रशन हैं जो रिपीट होते हैं और ये भी देखा बाद वाले जो पेपर हैं आपके 19-20 के बाद के वहाँ पर संज्या के आपके कम हैं प्रशन और बाकी आप देखें व्याकरण के अन्य प्रशन जादा हैं और प्रारम के प्रशनों में देख हैं कुछ moderate होते हैं कुछ सामने भी होते हैं तो आपको सभी पध्यान देना चाहिए ठीक है तो इस अंजय का पार्ट पूरा हो गया अगली क्लास में अन्य विश्यों को पूरा करेंगे आप अच्छे से इनको device कर सकते हैं वीडियो को दो बार तीन बार देखेंगे तो आपको याद हो जाएगा